का ट्वेल्व नंबर। ट्वेल्व नंबर में थोड़ा बड़ा है, इसलिए मैं इसमें का एल एच एस भी लूँगा और आर एच एस भी लूँगा। वन माइनस टेन थर्टी बटा में है वन प्लस टेन थर्टी। चलिए यहाँ पे वैल्यू रखता हूँ। One minus one by root three, tan thirty का वैल्यू। चलिए one plus one by root three, ऊपर नीचे एलसीएम लो, एलसीएम लेंगे रूट थ्री, यहाँ पे रूट थ्री माइनस वन, यहाँ पे एलसीएम लेंगे रूट थ्री तो रूट थ्री प्लस वन, यह यहाँ पे कट जाएगा। चलिए रूट थ्री माइनस वन और बटा में रूट थ्री प्लस वन है, इसका परिमेयकरण कर दो, रूट थ्री माइनस वन से ऊपर भी गुना और नीचे भी गुना, तो ऊपर इंटू करोगे रूट थ्री में रूट थ्री से थ्री, रूट थ्री में वन से माइनस का रूट थ्री या माइनस का रूट थ्री और वन में वन से या प्लस वन, और नीचे आपका रूट थ्री का स्क्वायर माइनस वन का स्क्वायर। चलिए अब आगे इसे सॉल्व करते हैं। तो यहाँ हो जाएगा तीन एक चार, चार माइनस दो रूट तीन बटा में रूट तीन का स्क्वायर तीन और एक का स्क्वायर एक, घटेगा नीचे दो आ जाएगा, यानी कि चार ऊपर से दो कॉमन कर लो तो हो जाएगा दो माइनस रूट तीन बटा में दो, दो से दो कट गया, यानी कि टू माइनस रूट थ्री आ गया एल एच एस से। अब मैं इसका आर एच एस यहीं पे ले लेता हूँ, यहाँ घेर के इसका आर एच एस ले लेता हूँ। तो आर एच एस में आपका क्या है, तो आर एच एस में है वन माइनस साइन सिक्सटी बटा में कॉस सिक्सटी। चलिए अब मैं यहाँ वैल्यू रखता हूँ, वन माइनस इसका रूट थ्री बाई टू होता है और बटा में कॉस क्या है जी सिक्सटी है तो वन बाई टू। चलिए ऊपर एलसीएम ले लो टू, तो हो जाएगा टू माइनस रूट थ्री और नीचे आपका है वन बाई टू, टू से टू कट गया, ये भी आपका टू माइनस रूट थ्री आ गया। तो देखें ना एल एच एस बराबर में हो गया आर एच एस। चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर, अगला क्वेश्चन देखते हैं। चलिए इसका थर्टीन नंबर देखो।